बोजपुरी के सूपरस्टार पवन सिंग और अक्षा के बीच लड़ाए के किस से जग जाहिर है और अब बिहारी में बिहार के आरा में कायक्रम के दुरान अक्षा के लगाया रूप पर खुरकल भोले थे पवन सिंग लेकिन लगता है पवन का ऐसा बोलना अक्षरा को नागवार गुजरा है और इसी बात की तरफ इशारा करता है अक्षरा का ये लेटेस्ट वीडियो जी हाँ देखे इस वीडियो को जिसमें अक्षरा बेहद ही इमोशनल लग रही है और उनकी आँखों से टप टप आसु के रहे हैं और रोते रोते वो कह रही है और इसी के साथ उन्हें यही बोल क्याप्शन में भी दिये है अब ऐसे में यही माना जा रहा है कि अक्षरा क्या सूपावन के लिए ही है सर्फ यही वीडियो नहीं बल्कि एक और वीडियो उनका हाले दिल बया कर रहा है जिसमें वो फेमिस गारें जब तक जिएंगे महबत करेंगे पर लिपसिंग करती हुए नजर आ रही है देखे इस वीडियो को जिसे उन्होंने इसी गाने के कैप्षिन के साथ शेर किया अब भाई जो भी हो लेकिन अक्षा ने जैसे वीडियो शेर किया उससे ये कहना गलत नहीं होगा कि अक्षक नहीं कही पवन को याद तो करती ही है आपको बता दी कि अक्षा ने पवन पर आरोप लगाया था कि उन पर पवन सिंग के कहने पर हमला किया गया था इसके अलावा अक्षा ने फेस्बुक, इंस्ट्राग्राम, यूट्यूब ज़से शोशल मीडिया प्लाटफॉर्म से उन पर भद्दे कमेंड आपती जनक फोट और वीडियो पोस्ट करने के आरोप भी लगाये थे हाला कि ये लंबे समय तक इस मामले पर पवन ने चुपपी ही साधी रखी लेकिन अभी हाली में आरा में पवन ने इन आरोप पर जिस तरह से खुल कर अपनी बात रखी उसने सभी को चौका दिया आपको बता दे कि पवन और अक्षा की जोड़ी एक दौर में इतनी पसंद की जाती थी कि जिस विल्म में ये दोनों साथ होते थे वो फिल्म रिलीज से पहले ही सूपर हिट माल ली जाती थी और अब जिस तरह ये दोनों स्टास अलग हुए है वो कही ना कही उनके फैंस को भी निराज करता है